देश को COVID-19 महामारी के प्रकोप से बचाने और किसी भी प्रकार की आपात स्थिति से निपटने के उद्देश्य से एक विशेष राष्ट्रीय कोष बनाने की आवश्यकता और प्रभावित लोगों को राहत प्रदान करने के लिए देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने फंड इकट्ठा करने के लिए PM CARES fund की घोषणा की। तो आइए जानते हैं PM CARES fund के बारे में। नमस्कार दोस्तों, eKnowledge Time यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। PM CARES मतलब Prime Minister's Citizen Assistant and Relief in Emergency Situation, यानी आपात स्थितियों में प्रधानमंत्री नागरिक सहायता और राहत कोष ट्रस्ट बनाया गया है। इसको बनाने का मुख्य उद्देश्य COVID-19 जैसे संक्रामक महामारी से निपटने और आपात की स्थिति को संभालने के लिए किया गया है। पर भारत के प्रधानमंत्री ट्रस्ट के अध्यक्ष हैं और वित्त मंत्री, गृह मंत्री और रक्षा मंत्री इस ट्रस्ट के सदस्य हैं। कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए मास्क, सैनिटाइजर्स, वेंटिलेटर्स से लेकर पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स आदि की आवश्यकता अनुसार पूर्ति करना भारत के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती है। इस चुनौती से उभरने के लिए देश को एक बहुत बड़े फंड की आवश्यकता है। देश के नागरिक भी कोरोना से लड़ाई में अपना योगदान देना चाहते हैं। इन सभी वर्तमान परिस्थिति को देखकर देश के प्रधानमंत्री ने पीएम केयर फंड का ऐलान किया ताकि देश के हर नागरिक इसमें अपनी स्वेच्छा से कुछ योगदान कर सकें। तो पीएम फंड में कोई भी व्यक्ति या संस्था स्वेच्छा अनुसार डोनेट करना चाहता है तो वे कर सकते हैं। इसमें हर कोई अपनी क्षमता के अनुसार दान कर सकते हैं। इसके लिए क्या करना होगा आइए जानते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं PM CARES fund से संबंधित अकाउंट डिटेल के बारे में। तो name of account PM CARES, account number two one two one P M two zero two zero two, I F S C code S B I N zero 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 six nine one, U P I P M CARES at the rate S B I, bank name State Bank of India, branch New Delhi main branch. तो P M P M India dot G O V dot in website पर जाकर PM CARES fund में डोनेट कर सकते हैं। यहाँ पर debit card, credit card, internet banking, banking से डोनेट करने का ऑप्शन उपलब्ध है। इसके अलावा यूपीआई के जरिए भी डोनेट कर सकते हैं, जैसे भीम यूपीआई, फोन पे, अमेजॉन पे, गूगल पे, पेटीएम, मोबीक्विक एक्सेट्रा, या फिर आरटीजीएस या एनईएफटी के जरिए भी डोनेशन कर सकते हैं। इस फंड में डोनेट की गई किसी भी राशि पर आपको कोई टैक्स नहीं देना होगा। जो भी फंड पीएम केयर्स में डोनेट किया जाएगा उसे इनकम टैक्स एक्ट के सेक्शन 80 जी के तहत टैक्स में छूट मिलेगा। राजनीति, उद्योग, खेल, मनोरंजन सहित सभी क्षेत्रों के लोगों ने अपने अपने क्षमता के अनुसार योगदान देने की शुरुआत कर दी है।
तो दुनिया भर में COVID-19 महामारी बहुत तेजी से फैल रहा है और अब यह भयानक रूप ले चुका है। अब तक दुनिया भर में कुल छह लाख पैंसठ हजार से भी अधिक संक्रमण के मामले सामने आ चुके हैं, जिसमें तीस हजार नौ सौ से अधिक लोगों की मौत और एक लाख बयालीस हजार लोगों को ठीक किया जा चुका है। यूरोप और अमेरिका में इस महामारी ने सबसे ज्यादा तबाही मचाई है। यदि हम कंट्री वाइज संक्रमण की बात करें तो अमेरिका में सबसे ज्यादा एक लाख तेईस हजार से भी अधिक संक्रमण के मामले सामने आ चुके हैं, जिसमें दो हजार दो सौ उनतीस लोगों की मौत हो चुकी है। उसके बाद यूरोप का देश इटली सबसे ज्यादा प्रभावित है। वहां पर बानवे हजार से भी अधिक संक्रमण के मामले सामने आ चुके हैं, जिसमें दस हजार तेईस लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं दोस्तों हम अपने प्यारे भारत की बात करें तो यहां पर भी दिन प्रतिदिन संक्रमण के मामले सामने आ रहे हैं। अब तक नौ सौ सत्तासी लोग संक्रमित हो चुके हैं और 25 लोगों की मौत हो चुकी है।